Hey guys, welcome to my channel teachestolearn. तो इससे पहले की वीडियो में हमने बात करी थी chemicalchange के बारे में और इस चैप्टर की हमारी दो वीडियोस इस चैनल पर अपलोड हो चुकी हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है उसमें हम बात करेंगे Rusting of iron के बारे में। अगर आपने इससे पहले की वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप उसको Playlist में जाकर देख सकते हैं। Rusting of iron से हमारा एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट रह गया था, ये ओजोन लेयर वाला, हम इसको डिस्कस कर लेते हैं। You must have heard of the ozone layer in our atmosphere. It means कि आपने ओजोन लेयर के बारे में तो सुना ही होगा कि जो हमारी एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट है, इसका काम क्या है कि ये हमें प्रोटेक्ट करती है फ्रॉम हार्मफुल अल्ट्रावायलेट रेडिएशन से, मतलब कि हमें यूवी रेज से प्रोटेक्ट करती है, जो कहाँ से आती हैं, सन से आती हैं। ये जो यूवी रेज हैं ये सन से आती हैं और ये हमें उनसे प्रोटेक्ट करती है। कैसे? जो ओजोन होती है वो ऑब्जर्व कर लेती है इन रेडिएशंस को और उनको ब्रेक कर देती है ऑक्सीजन में। मीन्स कि ये जो यूवी रेज है वो तो हार्मफुल है, पर जो ओजोन लेयर है वो क्या कर रही है, यूवी रेज को एब्जॉर्ब कर रही है और उसे ऑक्सीजन में ब्रेक कर दे रही है। अब जो ऑक्सीजन है वो तो ओजोन से डिफरेंट ही है ना, इसीलिए can we call the breaking down of ozone a chemicalchange. तो क्या हम इसे chemicalchange कह सकते हैं? सोचिए, क्योंकि देखिए chemicalchange असल में होते क्या थे कि किसी भी दो चीज़ को मिक्स करने से या किसी भी दो चीज़ों की रिएक्शन होने से अगर कोई न्यू सब्सटेंस फॉर्म हो रहा है, अगर कोई न्यू चीज़ फॉर्म हो रही तो हम उसे कहते थे chemicalchange. यहाँ पे हम देखेंगे कि जो ओजोन लेयर है वो जब एब्जॉर्ब कर रही है अल्ट्रावायलेट रेडिएशन को तो क्या फॉर्म हो रहा है, ऑक्सीजन फॉर्म हो रहा है। It means कोई न्यू सब्सटेंस फॉर्म हो रहा है। तो हम इसे कह सकते हैं कि ये एक chemicalchange है क्योंकि यहाँ पर एक न्यू सब्सटेंस फॉर्म हो रहा है। If ultraviolet radiation were not absorb by ozone, अगर ओजोन इन्हें एब्जॉर्ब ना करे और ये अर्थ की सरफेस पे रीच कर जाएं डायरेक्टली, तो ये हमें और जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं उन सब के लिए बहुत ही ज़्यादा हार्मफुल होगी। इसीलिए जो ओजोन है एक्ट करती है as a natural shield against this radiation. कि ये जो ओजोन लेयर है जो हमारे एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट है, ये कैसे एक्ट कर रही है एक नेचुरल शील्ड की तरह, ताकि ये हमें इस यूवी रेडिएशन से प्रोटेक्ट कर सके। I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। अब हम स्टार्ट करते हैं अपना आज का टॉपिक, जिसका नेम क्या है, Rusting of iron. इसके बारे में हमने जब चैप्टर शुरू किया था तब हमने मीन्स chemicalchange में हमने इसके बारे में थोड़ा तो देखा था। अब हम इसके ऊपर दोबारा जाते हैं कि आखिर ये है क्या है।
Let us get back to rusting. This is one change that affect iron article and slowly destroy them. Means कि ये ऐसा चेंज है जो क्या करती है, iron आर्टिकल्स को अफेक्ट करती है और उनको डिस्ट्रॉय कर देती है। अब जैसे हमें पता है iron is used in making bridges. Iron किस किस चीज़ में यूज़ होता है? ब्रिज बनाने में, शिप्स बनाने में, कार्स कुछ पार्ट्स बनाने में, ट्रक्स की कुछ ट्रक बॉडीज़ बनाने में and many other articles the man, और ये इसी तरह की और सारी चीज़ें बनाने में भी यूज़ होता है। And the monetary loss due to rusting is huge. और रस्टिंग के कारण जो पैसों का नुकसान होता है वो बहुत ही ज़्यादा होता है, क्योंकि अगर हमारी चीज़ें ख़राब होंगी, रस्ट होंगी, iron से बनी हुई चीज़ें ख़राब, तो फिर उससे जो हमारे पैसों का लॉस तो होना ही होना है। और इसीलिए जो iron की बनी हुई चीज़ों पे रस्टिंग बहुत जल्दी लगती है, इसी कारण जो पैसों का लॉस है वो भी बहुत ज़्यादा होता है। The process of rusting can be represented by, अब ये जो रस्टिंग का प्रोसेस है उसको हम कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, क्योंकि जो रस्टिंग है वो होती किस पे है, iron पे होती है। किसकी प्रेजेंस में? ऑक्सीजन और वाटर की प्रेजेंस पे। ये जो ऑक्सीजन है ये भी एयर में प्रेजेंट होती है, और ये जो वाटर मॉलिक्यूल्स हैं, मोस्टली वाटर के वेपर्स एयर में तो प्रेजेंट होते हैं, और अगर नहीं भी हैं तो फिर अगर किसी भी iron के ऊपर थोड़ी देर के लिए भी वाटर, मतलब थोड़ा टाइम के लिए भी वाटर लगा रह जाए, जैसे जो तांबा वगैरह था जिसके बारे में हमने बात करी थी, उसके ऊपर अगर हमने किचन में थोड़ी देर भी, मतलब कुछ टाइम के लिए वाटर के मॉलिक्यूल्स इसके ऊपर लगे रह गए तो उसके ऊपर भी रस्टिंग हो जाती थी। क्यों? क्योंकि ए, ऑक्सीजन एयर में प्रेजेंट है और वाटर उसको हमने प्रोवाइड कर दिया, तो इसी कारण वो भी क्या हो जाता था, रस्ट हो जाता था। तो यहाँ पर देखिए कि ये जो रस्ट का फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, iron प्लस ऑक्सीजन और प्लस वाटर, इन सबको मिलाकर क्या बन रहा है, iron ऑक्साइड, जिसका फॉर्मूला क्या है, F E two O three. यही किसका फॉर्मूला है, रस्ट का फॉर्मूला होता है, iron oxide. For rusting the presence of both oxygen and water is essential. मतलब कि रस्टिंग के लिए वाटर और ऑक्सीजन दोनों का होना ही नेसेसरी है। ऐसा नहीं है कि इन दोनों में से अगर कोई एक चीज़ एबसेंट रहेगी तो फिर वो रस्टिंग हो जाएगी, फिर रस्टिंग नहीं हो सकती है। या तो दोनों ही एबसेंट हो या इन दोनों में से कोई एक चीज़ एबसेंट हो। In fact if the content of moisture in air is high, which means if it is more humid, rusting become faster. वही है, क्योंकि अगर एयर में भी मॉइस्चर मिलेगा तो फिर क्या है, ऑक्सीजन तो, तो एयर से मिल ही जा रही थी, अब मॉइस्चर भी एयर से मिल जा रही है, तो ऐसी स्टेट में जो रस्टिंग होगी वो क्या हो जाएगी, और ही ज़्यादा फास्टर हो जाएगी। तो हम इस रस्टिंग को प्रिवेंट कैसे कर सकते हैं? Preventing iron article From coming in contact with oxygen और वाटर और बोथ। हम इसको प्रिवेंट करने के लिए क्या कर सकते हैं, या तो हम ये करें कि हम उसको ऑक्सीजन के कंटेक्ट में ना आने दें, या फिर वाटर के कंटेक्ट में ना आने दें, या फिर वाटर और ऑक्सीजन दोनों के ही कांटेक्ट में ना आने दें iron को, तो हम इसको प्रोटेक्ट कर सकते हैं। अब हम इनको कांटेक्ट में आने से रोक कैसे सकते हैं, हम क्या कर सकते हैं, हम कोट ऑफ पेंट और ग्रीस अप्लाई कर सकते हैं। In fact these coats should be applied regularly to prevent rusting. Means कि जो, um, पेंट या ग्रीस इनकी जो कोटिंग है ये हम कुछ रेगुलर इंटरवल्स के बाद iron की चीज़ों पे अप्लाई करके इनको रस्ट होने से बचा सकते हैं। Another way is to deposit a layer of metal like chromium और जिंक ऑन iron. और दूसरा वे क्या है कि हम कुछ मेटल्स की लेयर जैसे कि क्रोमियम या जिंक की लेयर iron के ऊपर भी डिपॉजिट कर सकते हैं उसको रस्टिंग से प्रिवेंट करने के लिए। और ये जो प्रोसेस है of depositing layer of zinc on iron is called galvanization. ये क्या है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो प्रोसेस है जिसमें हम iron को रस्टिंग होने से बचाने के लिए क्या कर रहे हैं, जिंक की लेयर iron के ऊपर लगा रहे हैं, तो इसके प्रोसेस, इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, गैल्वेनाइजेशन। अभी देखो हमने कहा ना कि, अ, जो रस्टिंग से बचाने के लिए अगर वाटर ज़्यादा ह्यूमिड होगा, अगर वाटर ज़्यादा ह्यूमिड होगा तो रस्टिंग और ही ज़्यादा होगी। इसीलिए पहेली कह रही है कि जो उसकी एक फ्रेंड है रीता, इसीलिए वो हमेशा कंप्लेन करती रहती है कि उसकी iron की चीज़ें बहुत ही जल्दी रस्ट हो जाती हैं क्योंकि वो कोस्टल एरिया के पास रहती है और कोस्टल एरियाज़ में जो एयर है वो ह्यूमिड रहती है, मीन्स एयर में ही ऑक्सीजन प्रेजेंट है और वाटर भी प्रेजेंट है, तो iron को रस्ट होने के लिए दोनों चीज़ें मिल जा रही हैं। अब यहाँ पे हम देखते हैं कि जो iron पाइप्स हैं जो हमारे होम्स में यूज़ होती हैं वो पहले से ही गैल्वेनाइज्ड होती है, मीन्स कि उनमें जिंक की लेयर iron के ऊपर पहले ही डिपॉजिट होती है ताकि हमने वो प्रिवेंट हो सके रस्टिंग से। अब you know that ships are made of iron and a part of them remains under water. अब जो शिप्स हैं वो iron से बनती हैं, उनके कई पार्ट्स, तो और वो हमेशा किस में रहती हैं, वाटर के अंडर ही रहती हैं। और कुछ पार्ट उनका, जैसे ये क्या है, एक शिप है, इसका कुछ पार्ट तो क्या है, वाटर के अंदर ही है, और इस वाटर से जो वाटर मॉलिक्यूल्स है कुछ इसके उप-, जा-, जो पार्ट वाटर के अंदर नहीं है वहाँ भी तो आ ही जाते हैं ना। On the part above water also water drops keep clinging to the ship outer surface. Means कि वाटर के मॉलिक्यूल्स जो हैं कुछ ऊपर भी जो पार्ट वाटर में नहीं है वहाँ भी आ जाते हैं। Moreover the water of sea contain many salt, जो सी का वाटर है उसमें बहुत ही ज़्यादा सॉल्ट होता है और यही जो सॉल्ट, सॉल्टी वाटर है ये जो रस्टिंग की फॉर्मेशन है ना, मतलब iron को रस्ट करने में और ही ज़्यादा मदद और ही ज़्यादा उसको फास्ट कर देती है। Therefore ship suffer a lot of damage from rusting in spite of being painted. Means कि अब जो शिप्स हैं उनको चाहे पेंट किया हुआ है फिर भी उनमें बहुत ही ज़्यादा डैमेज होता है रस्टिंग के कारण, क्योंकि वहाँ पर कैसा वाटर प्रेजेंट है, सॉल्टी वाटर, और जो सॉल्टी वाटर है वो रस्टिंग को और ही ज़्यादा इंक्रीज़ कर देता है। So much so that a fraction of ship iron has to be replaced every year. इसीलिए बहुत ही ज़्यादा फ्रैक्शन में जो iron, अ, शिप्स में जो iron के पार्ट्स होते हैं उनको रिप्लेस किया जाता है एवरी ईयर। इसी कारण बहुत ही ज़्यादा पैसों का भी लॉस होता है। इसी कारण आजकल क्या है कि जो स्टेनलेस स्टील है जो किसकी मिक्सिंग से बनती है, iron with carbon and a metal like chromium, nickel and manganese. Means जो स्टेनलेस स्टील है is made from mixing iron with carbon, iron को कार्बन के साथ मिक्स करके और कुछ मेटल्स जैसे कि क्रोमियम, निकल और मैग्नीज, ये सब की मिक्सिंग से स्टेनलेस स्टील बनता है। इसी और ये रस्ट नहीं होता। इसी कारण आजकल जो ज़्यादा चीज़ें यूज़ हो रही हैं वो स्टेनलेस स्टील की यूज़ हो रही हैं। तो ये तो सारी बात होगी rusting of iron की। और ये हमारा लास्ट टॉपिक है जिसका नाम क्या है, Crystallization. अब जो हम क्लास सिक्स्थ है आप लोगों ने पढ़ा ही होगा, जो सॉल्ट है वो हमें कैसे मिलता है, सी वाटर जब वेपोरेट हो जाता है तो वहाँ पर स-, सी के ऊपर ही सॉल्ट के जो सॉल्ट हमें मिल जाता है, क्योंकि सी का जो वाटर है जब वो, क्योंकि जो सी का वाटर है जब वो किनारे पर आता है तो फिर क्या होता है, यहाँ पर वाटर मॉलिक्यूल्स आ जाते हैं और जब सन की लाइट यहाँ पर पड़ती है तो फिर क्या हो रहा है, ये क्या हो जा रहा है, वेपोरेट हो जा रहा है। वेपोरेट होने के कारण यहाँ पर हमें क्या मिल जाता है, सॉल्ट मिल जाता है। The salt obtained in this manner is not pure and the shape of its crystals can't be seen clearly. Means कि हमें इससे क्या श-, जो सॉल्ट तो मिल जा रहा है पर वो क्या है, प्योर नहीं है, और जो इसकी क्रिस्टल्स हैं वो भी हमें अच्छे से नहीं दिखाई देते। However large crystals of pure substances can be formed from their solution. तो यहाँ पे क्या कहा गया है कि जो लार्ज क्रिस्टल्स हैं प्योर सब्सटेंसेस के, Can be formed by their solution, means कि उनको हम लार्ज क्रिस्टल्स, लार्ज क्रिस्टल्स हम कैसे बना सकते हैं? प्योर सब्सटेंसेस के सॉल्यूशन से। और ये जो प्रोसेस है जिसमें हम क्या कर रहे हैं, क्रिस्टल्स बना रहे हैं प्योर सब्सटेंसेस के सॉल्यूशन से, इसी प्रोसेस को क्या कहा जाता है? Crystallization कहा जाता है। और ये क्या है? physicalchange की एग्जांपल है, क्योंकि अगर हम सॉल्ट के सॉल्यूशन से सॉल्ट के क्रिस्टल बनाएँगे तो वो रहेंगे तो सॉल्ट ही ना, कोई न्यू सब्सटेंस तो नहीं फॉर्म हो रहा है, इसीलिए ये क्या है, एक physicalchange है। और यहाँ पे एक एक्टिविटी 5.9 है जिसको कैस-, किसकी प्रेजेंस में परफॉर्म करना है, टीचर की प्रेजेंस में परफॉर्म करना है, क्योंकि हम इसमें क्या यूज़ कर रहे हैं, डिल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड। अब इसमें क्या कहा गया है, take a cup full of water in a beaker and add a few drops of dilute sulphuric acid. एक कप में वाटर लेना है और उसमें क्या ऐड कर देना है, dilute sulphuric acid means H two S O four. When it start boiling and copper sulphate, add copper sulphate powder slowly while stirring continuously. जब इसमें क्या है, वाटर है, एच टू ओ है, उसमें हमने two to three drops sulphuric acid के डाले हैं। जब ये बॉयल होने लगे तो फिर क्या करना है, जो कॉपर सल्फेट है उसका क्या करना है, पाउडर डालने हैं। और ये पाउडर तब तक डालना है जब तक और वो सिचुएशन ना आ जाए, वो स्टेज ना आ जाए कि और पाउडर इसमें डिज़ोल्व नहीं हो रहे हैं। उसके बाद क्या करना है, सॉल्यूशन को फ़िल्टर करना है, उसको थोड़ी देर के लिए कूल करना है, इस सॉल्यूशन को डिस्टर्ब नहीं करना है जब ये कूल हो रहा है। फिर जब हम सॉल्यूशन को देखेंगे थोड़े टाइम के बाद तो हमें क्या दिखेंगे, क्रिस्टल्स दिखेंगे कॉपर सल्फेट के। तो ये जो क्रिस्टल्स हैं ये कैसे बने, कॉपर सल-, सल्फेट के प्योर सॉल्यूशन से हमने क्या बना लिया, क्रिस्टल्स बना लिया। तो इसी तरह का जो प्रोसेस होता है उसको क्या कहा जाता है, Crystallization. तो बेसिकली हमने इस चैप्टर में क्या पढ़ा है, physical और chemicalchange. और आप भी अपने आसपास physical और chemicalchange को आइडेंटिफाई करने का देखना कि कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनमें चेंज आ रहा है तो वो जो चेंज है उसे कोई न्यू सब्सटेंस नहीं फॉर्म हो रहा है, और कौन से ऐसे चेंज है जिनसे न्यू सब्सटेंस फॉर्म हो रहा है। तो आप इसको अपने, अ, सराउंडिंग में एब्जॉर्ब करिए। तो बेसिकली हमने इसमें पढ़ा क्या है कि चेंजेस दो तरह के हैं, physical और chemical. जो physicalchange है, physical प्रॉपर्टीज़ में जब चेंज आए तब हम कहते हैं कि physicalchange है और इसमें कोई न्यू सब्सटेंस नहीं फॉर्म होता है। और जो chemicalchange है इसमें क्या है, न्यू सब्सटेंस फॉर्म होता है। physicalchange रिवर्सिबल है बट chemicalchange इरिवर्सिबल है। ठीक है, some substances can be obtained in pure state from their solution, उसे हम क्या कहते हैं, Crystallization कहते हैं। I hope this is gonna be clear to you. अगर वीडियो अच्छे से समझ आ गई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और subscribe करना ना भूलें। Thanks for watching.